ऐभा फेर साप 높ों का उस्पे Trix में सुङागा थे आज के इस लेक्चर में वह कुर्ण में डिसकस करने वाले हैं जो P झी टी खमीस्टिटी थीरी तो देके बेगिए पीजीटी वाली जितने भी हैं उनको देखिए एक चीज देखना है कि पीजीटी का जो वेटेज जो है दो पार्स में डिवाइट किया गया है 85% दूसरा 15% अब देखिए 85% में जो एक पेपर होना है ठीक है उस एक पेपर में जो है 125 कोस्टन साने है इनका टाइम कितना है त देखिए हर एक कोस्टन जो है 3.4 मार्क्स का है तो इस वज़े से टौटल जो मार्क्स हो जाते हैं 425 ही हो जाते हैं अब दिखेंगे 425 मार्स का टौटल पेपर होना 15 में भी दो पार्स में डिवाइट कर दिया गया है 5% और 15% अब देखिए 5% किसको दिया गया है यह दिय किए हुएं एंफिल किए किए हुएं बेर किए हुए थो हिसके जो 25 मार्ग बनते हैं अब दीकिए 15% में यह इंटर्वियू रहने वाला है इंटर्वियू के टोडल मार्ग के तने होंगे 50 तो इस वज़े तो देखिये यहांपे हम डोग डिटेयल में डिसकस करने वाले हैं आप लोगों को देखिए हिंदी में स्लेबस मिल जा है इंगली को test series प्लस जितने भी 2000 से लेके 2021 तक जितने भी previous year के question paper हैं उनके detailed solution मिलेंगे और इन test series जितनी है test series का तो मिलेंगे ही साथ-साथ जो है test series के detailed video solutions भी मिलने वाले हैं उसी के साथ-साथ आप लोगों को DDP भी मिलेंगे topic wise अब देखिए यह सब जो है बहुत कुछ मिलने वाला है आप लोगों को जो भी enroll होना चाहते हैं आप लोगों को जो है link मिल जाएगी contact number मिल जाएगा वहां से आप लोग contact कर सकते हैं तो चलिए सब सबसे पहले यहां पर हम लोग जो है इसका स्लेवर डिसकस कर लेते हैं देखिए तो देखिए सबसे पहला है फिजिकल कमेस्टी में अब देखिए गेसिस इस्टेट में जो है molecular kinetic theory पड़ना है हीट absorption है energy distribution है molecular collision ट्रांसपोर्ट फिनामिन अमीन पाथ कोलीजन डायमीटर और नॉन आइडियल गेस वांडरवाल गेस अधर इस्टेट उसके बाद जो है कर्रिस्पांडिंग इस्टेट आप दिलाग लिक्विकेशन अब लिक्विड इस्टेट में देखिए क्या है क्रिस्टल सेप उनकी सिमेट्री पढ़ना है यूनिट सेल्स के बारे में मिलर इंडिसेस हैं उसे तरीके ब्रैक्स एक्क्वेशन एनसे लिस्ट्रक्चर बॉंडिंग क्या है उनकी बीश में और उसी के तरीके जो है क्रिस्टल डिफेक्ट्स यह सब आप लोगों को जाना अब देखिए कोलाडेल स्टेट में तो कोलाडेल स्टेट में कुछ ही है जो स्लेक्टट पाड़ना ठीक है उसी तरीके दिखे मॉल्टिय स्ट्रक्चर इसकर स्कॉपी भी है ठीक है तो ध्यान रखना स्प्रेश्थ को भी गलतीस छोड़के नहीं जाना है अब दिखे दिखेंगे थर्मोडायनमिक्स में भी पूरा है जितना भी दिया गया है आल टोटल उसी दरीकिस मलीक अब स्टेटिस्टिकल जो है यह आप लोगों को भी ध्यान देते हुए चलना है अब दिखेंगे स्टेटिस्टिकल में क्या क्या है पार्टिशन फंक्शन है उसका सिगन अब देखना है अब देखें तरीके सरफेस कमेस्टी एड्जॉप्शन में देखेंगे बैट इक्वेशन भी दी गई है फिसकल आइंद्गान डिकमिर्जॉपजेशन लेंग प्रिंसपल लेजर अब catalytic homogeneous heterogeneous catalysis देखना एंजाइम catalysis भी देखना है अब दीके solution में solution में तो वही है class 12 वाला ठीक है तो इसी में बस जो है इसमें abnormal properties वगरा सब देखके जाना अब दीके nuclear chemistry अब दीके nuclear chemistry में जो है basic structures and their classification nuclear forces flow of atomic nuclei droplet based model है उस तरीके nuclear stability है energy transformation in nuclear reaction concept of the nuclear fragmentation nuclear fission and fusion reaction यह सब देखके जाना है अब देखिए chemical kinetics में भी वही सारा है class 12 वाला ही है अब देखिए order वही सब पूरा class 12 वाला है बस इसके transition state theories वगेरा जो है activated hybrid theory यह सब देखके जाना है अब देखिए chemical equilibrium chemical equilibrium में भी वही है सब class 12 वाला है one type equation वगेरा phase equilibrium में भी वही है अब देखिए phase rule देखके जाना phase diagram अब one component के वल और इसके application अब देखिए electrochemistry अब देखिए electrochemistry भी पूरी ही देखके जाना है इसमें भी कुछ भी नहीं छोड़ना है ठीक है तो डिवाई हकला limiting हो गया electrochemical cell electromotive forces हो गए ठीक है oxygen hydrogen fuel cell है application electromotive force के अब देखिए आयनिक इकली विरिया अब देखिए आयनिक इकली विरिया में भी भाई पी एच पी ओए से पी के और पी के भी है ठीके बफर solution से theory जो है इसके indicators देखना है अब देखिए atomic structure inorganic में आ जाते हैं देखिए atomic structure भी पूरा ही लगवे पलके जाना है ठीक है वेव पार्टिकल डुएलिजम है heisenberg suns relativity principle है श्रोडिंगर वेव equation है quantum theory है ठीक है linear angular potential distribution है sp1 case spd के सबके शेब देखके जाना है और प्रिंसिपल पाव एक्स्क्लोजन प्रिंसिपल एक्ट्रोनिक कफिग्रेशन सबके हुंचरा अगर वाइस प्रेइडर करती में दिखनाए तरीक फिरियोडरिक टेबल भी पूरी देखके जाना है प्रियोडिक प्रोपर्टी जिनकी किस तरीके स्वेरिकरती है जिसे कि आनिक रैडियाइस आ हो गई आइन इसे नजिघ्ड होगे पींटि एलेक्र नेट्र नेकिटिविर् और दिखेंगे केमिकल बॉंडिंग में भी वही आयनिक बॉंडिंग के लेटिस एनरजी बॉंड हेबर साइकल सॉल्वेशन एनरजी सॉली बिल्टी अप दिए आयनिक सॉलेट से कोवेलेंट और आयनिक नेचर फाजान सरूल पूरा देखके जाना है ठीक कोवेलेंट से केमिस्ट्री अब लीथियम बेरिलियम और उनमें एक्षेप्सन और डाइगोनल रिलेशन्सिप अब देखिए पी ब्लाक है इसमें जो इसके आक्सी एसिट वगेरा सारी प्रोपर्टीज जितनी भी है ठीक है सब अब दिखिए अब दी ब्लाक में भी तुम्हारा 4D हो हो गया 3D हो गया 5D हो गया उनकी क्रेक्टिरिस्टिक्स अब यह कोडिनेशन का मिस्टी भी पूरी ही है सब कुछ देखके जाना है इसमें दीवन से नाइन तक ठीक है मैगनेटी बीहेवियर और उनके CFSC अब देखिए ल कपलिंग ठीक है और आर्बिटल कपलिंग तो मैग अब देखिए यह भी सब है अब देखिए लेंट नाइट से देखिए अब डेक्टिंग अब देखना है उसी तरीके से जो है से परेशन का कैसे करते हैं अब देखिया अर्गनोमेटलिक हमस्टी में नोमेंकलेशर उनका क्लासिफिकेशन पढ़ना है केवल अब देखें बाइयो अर्गेनिक कमेस्टी में जितना बताया गया विल्कुल अच्छे से बाइयो अच्छे से रोल आप दी अलकली और अलकली मेटल केलिशम 2 प्लस बीडिस पेसल रेफरेंस ठीक है मेटल प्रॉफायर इंडिंग देखके जाना है यह मोगलोबीन और मायोग ठीक है जिसके एधयन और केवल अने OURS कंफरमेशन ठीक है है थेँआ अब रहर यार गोजेंट जिए कि आंञीसां एप जाना विल्टेशन के एक उसी के साथ जो है इंडर कंवर्जन अब फंक्शनल ग्रूप एल्डोस का केटोस में कीटोस के लोस में कंवर्जन अब देखे अरोमेटिक कंपाउंट्स में भी सारे देखना है कौन को उसे देखे एनिलीन फीनॉल होगे बैंजल लियाड बैंजोएक एसिड बैंजीन सल अब नार्मल सिंदेसिए अब बैंजीन डि देखनेशन अब येक्टिव इंटरमीटेट्स भी सारे देखना है अब देखे पोलीमर भी पुरा ही लगबग कवर हो जाएगा इसमें अब देखे कमेश्टीन एवरीडेय लाइफ ये भी बहुत अच्छे से धियान देखना है क्लासिफिकेंशन अब ड्रक्स, एंटिबायोटिक्स, और एक्रोकेमिकल्स, उसके सेस्परिन पेरसितामाल हो गया, फिनाल बीटाजॉन हो गया, ठीक है, सल्फेनिलालमाइड हो गया, आप देखे है अब देखे है सल्फागॉनिदीन हो गया, सल्फापाइरेदीन और हो गया ठीक है प्रामा क्यूण हो गया उसे दिए पी स अब तुम्हारा स्वार्ग हो गया उसे तीर-क्न हो गया परता याउन हो गया अश्चित अभ Mimi in puta neon ना है chemical composition एनिमल और बोटोनिकल वर्क किसका वितमिन A B C और थायरोक्जीन एस्टरोन और बायोजिकल इंपोर्टेंस ठीक है इतना स्लेबस में डेटेल में में इंशन कर दिया गया ठीक है तो यह सब चीजें हैं आप लोगों के स्लेबस में तो स्लेबस कवर करना है ठीक है प करना ना भूलें थैंक्स पर वाचिंग